देखे पाली भासा में जो यह शब्द है इसको बोलते हैं वन वन का मतलब है वे आधारें और पूड़ा अने और इसका पाली में कोई ऐसा मतलब नहीं है कि यह वर्ग है या कोई क्लास है या क्लासिफिकेशन है जैसा कि आम बोलचाल में कहते हैं कि वर्ण एक क्लासिफिकेशन है जैसे बोला जाता है कि चार वर्ण है क्योंकि वहाँ वर्ग को वग बोला जाता है पाली में तो वर्ण क्या है वर्ण बेशी कर लिए वर्ण पाली में या वर्ण का मतलब होता है रंग जैसे हम कहते हैं श्वेत वन या सेत वन, पाली में कहेंगे तो सेत वन या स्वेत वन, सफेद वन का, श्याम वन, काले वन का, काले रंग का, या पीत वन बोलेंगे, पीत का मतलब है पीले वन का, या लोहित वन बोलेंगे, रक्त वन बोलेंगे, लाल वन का, लाल रंग का, हर नील वर्ण का मतलब है नीले रंग का यह ऐसे करके वर्ण का मतलब सीधा सीधा स्पष्ट है कि पाली में इसको रंग बोलते हैं अब वर्ण की दिक्कत क्या है और परिशानी क्या है कि जब भारत में सारे लोग यहां रहते थे और सब लोग यहां मूल निवासी यहां के थे तब यहाँ सिर्फ रंग था इसका मतलब, कलर, और कोई मतलब नहीं था, मगर जब कुछ बहार से लोग आए, जिनके चेहरे का रंग कोई थाई नहीं, और वो सफेद रंग होता था उनका, तब पहली बार यहाँ रंग के उपर विभाजन हुआ, और विभेद हुआ, विभेद हुआ, क्या हुआ, हमारे जो इधर मूल लिवाजी लोग थे, उन्होंने कहा कि हम हैं वर्ण वाले लोग, और ये रंग से फीके हैं, बेरंग हैं, इनका कोई रंग नहीं है, विदावट कलर हैं, तो उनको कहा अवन, यानि के अवन बिना रंग के, बेरंग वाले, तो दो लोगों का विवजन हुआ यहां, एक रंग वाले, जिनका रंग यहां, चूंकि यहां का भारत की जलवाईव, गरम जलवाईव है, तो यहां के रंग काले और पक्के होते हैं, और जो लोग बहार से आए, वो सफेद रंग थे, क्योंकि वो बहुत ठंडे प्रदेशों से आए, तो उनका रंग कोई था नहीं, तो उनको अवन कहा, और इस तरह से विवाजन हुआ, फिर मिक्स उनके, और यहां की जो संतानों से मिक्स संताने आई, या जो मिक्स लोग इसका मतलब है, एक मिक्स राया, और उस मिक्स को, या संकर वर्ण को, हाइब्रिट को एक तीसरा वर्ण बना, यह तीन वर्ण थे, अब तीन वर्णों के यह लोग थे, और तीन वर्णों में, जिनका रंग अच्छा माना जाता था, उनको सुवर्ण बोलते थे, सुवर्ण माने यसे सु माने अच्छा होता है, सु वंड माने अच्छा रंग, देखने में अच्छा लगे, और जो बाहर के लोग आए, जिनको अच्छा नहीं माते थे, वो अवर्ड हो गए, यानि कि उनके कोई रंग नहीं था, डिश्टी बुसन यहां तक था, यहां तक तो बात ठीक थी मगर बात में जो One बनाये गए वो One पाली में क sujet दिखाई नहींति थे जिसमें ये कहा गया कि छत्रीयवण छत्रीयवण इसलिए पाली में एक्जिश्ट नहीं करता क्योंकि पाली में 6 वड़ी नहीं है जब 6 वर्ड नहीं है तो छेत्रिय वर्ड नहीं है क्योंकि जो लोग खेत में काम करते थे उनको खेतिय बोलते थे और भारत में पाली के बुद्ध के समय से पहले तक में सेनाय नहीं होती थी जब सेनाय ही नहीं होती थी तो छेत्रिय कहां से आये और उस समय तक हतियार भी कोई खास नहीं होते थे और पहले तो प्लोगल हतियार थे थे भी नहीं तो युद्ध भी नहीं होता था, संगट सेनाई भी नहीं थी और युद्ध भी नहीं होते थे तो छेतिय वर्ड, छे वर्ड पाली में नहीं है पाली में खेतिये मिलता है यानि जितने भी लोग थे वो खेतिये में काम करते थे इसलिए उनको खेतिये बोलते थे और खेतिये वर्ड को ही जब बाद में भासा का modernization हुआ और उसको बनाई की भासा add की गई और संसकारित की गई तो modification में आदा के और खे जो है उसको छे भी बोला गया दौनों सब्द चले अभी हम खेत भी बोलते हैं और छेत भी बोलते हैं और आप ध्याद दें कि चेतर और खेतर दोन्हों एक चीज है चेतरी और खेती ये अलग लग चीज है मगर छेतर और खेत एक ही है छेतर रफल कितना है और खेतर रफल कितना है एक ही बात है मगर छेतर चत्रिय कौन है और खेतिय कौन है यह अलग अलग है तो भासा के अंतर से जो खेतिय थे उनको छेतिय चत्रिय कहा गया और जो छेत्रिय थे उनको खेतिय कहा गया भारत के सारे के सारे लोग आज भी खेती हैं क्योंकि काम ही वहां दो थे उस समय या तो खेत में छितर में काम करना और या जंगा से जाके पश्चों का शिकार करके उनका मास, अंडा, मचली और उनका दूद, उनकी खाल, उनकी हड़ियां ले के आना ये प्राइम काम थे ये ये बताई गई है, ये पाली के हिसाब से रंग भेद है और ये साफ साफ कहती है कि यहां के जो मूल निवासी है वो काले पके रंगे हैं, उन्हें अपने रंग पर बड़ा गर्भ है और बड़ा गुमान है, क्योंकि वो ये मानते हैं कि वो रंगीन लोग हैं, रंग वाले लाइने चली आ रही है, जो वनसावरी चली आ रही है कि हमारे पिता कौन, उनके पिता कौन, उनके पिता कौन, ये गोत उसको बुला जाता है सिंपल सा होता है, कि जो जिस कवीले में कुल में आता है वो उसके कुल का कवीले का मना जाता है वो उसका गोतुता ये एक जानगारी के लिए पैचान के लिए होता है कि कौन आदमी कहां से समधित है पाली में सिर्फ इतना ही है धन्यवाद